और इसमीच बड़ी खबर आ रही है, सैम पित्रोदा के बयान पर प्रधान मंत्री मोदी ने निशाना साधा है और कहा है कि चमडी के रंग से पित्रोदा ने देश को गाली दी है, अमेरिका वाले अंकल ने काले रंग वालों को गाली दी है, शेहजादे को जवाब देना प्रधान मंत्री ने सैम पित्रोदा के उस बयान की आलोचना की और उनको जमकर गेरा और राहूल गांधी से सीधे तोर पर जवाब मांगा कि इस बात का जवाब उनको देना चाहिए, तुचा के रंग से, चमडी के रंग से देश को गाली दी सैम पित्रोदा ने, ये कहा प्रधान मंत्री मोदी ने सहजादे के अंकल पौंक फिलोसाफरेंट गाइड है, और जैसे क्रिकेट में आजकल थर्ड एमपायर होता है नहीं, कोई कन्फूजन होते तो थर्ड एमपायर को फूचते हैं, और वैसे ही ये सहजादे ये थर्ड प्लेयर को confusion होते तो सला लेते हैं ये सहजादे के philosopher and guide uncle ने बड़ा रहस्य खोला है उसने कहा है कि जिनका चमड़ी का रंग काला होता है ये सब आफरीका के हैं मतलब आप सबको मेरे देश के अनेक लोकों को चमड़ी के रंग के आधार पर उन्होंने इतनी बड़ी गाली दे दी तब चाहकर कि मुझे समझाया कि चमड़ी का रंग देख करके उन्होंने मान लिया कि ये द्रवपदी मूर्मू भी आफरीकन है और इसलिए उनकी चमड़ी का रंग काला है तो उनको हराना चाहिए ये सोच आज पहली बार मुझे तो पता चला कि ये दिमाग कहां काम कर रहा इनका ये देश को कहां ले जाएंगे अरे चमड़ी का रंग कोई भी हो हम तो स्रीक्रस्टे की पूजा करने वाले लोग है जिसकी चमड़ी का रंग यहां हम सब जैसा रंग था जिसकी चमड़ी का रंग यहां हम सब जाएंगे